फ्री फायर गेम के जरी एक नाबालिक लड़की की यूबक से दोस्ती हो गईूबक कतर से लड़की से मिलने पहुँच गया वह लड़की को किड्नैप कर ले गया घर वालों की सूचना पर पुलिस ने पीछा किया और रिवक को बिहार से लड़की के साथ पकड़ लिया मामला दोसा जिले के बांदी कुई कहर दरसल बच्ची की ऑनलाइन गेम के चलते दोस्ती कतर में बैठे 25 साल की इजराइल से हो गईूबक के बिच ऑनलाइन ग्रेम के जरिये हुई पहचान का फायदा उठा कर यूबक लड़की को लेने कतर से दिल लिया गया सिम चेंज की फिर लड़की को बांदी कुई से किड्नैप कर अपने साथ बिहार ले गया प्लान था नेपाल भागने का लेकिन पुलिस ने पहले ही दबोच लिया लड़की की परजनों ने 19 जून को थाने में किड्नैप होने की रिपोर्ट दर्ज कराई थी पुलिस ने बच्ची को तलासा लेकिन कोई सुराग नहीं मिला पिता ने कहा कि बच्ची कुरकुरी लेने गई थी वहां से कोई उसको किड्नैप कर ले क्या दोसा एसपी राजकुमार गुपता के नेतरित्तों में इस्पेसल पुलिस टीम का गठन कर मामने की जांच की गई पुलिस ने जांच सुरू की तो पताचला की बच्ची ऑनलाइन गेम फ्री फायर खेला करती थी जिस दिन वह किड्नैप हुई उस दिन उसकी बातचीत संदिख्ध इंस्ट्राग्राम आईडी के साथ हुई ये आईडी कतर की थी लेकिन भारत में एक्टिव मिली उससे जुड़े मुवाइल नंबर को ट्रेक किया तो सामने आया की सिम नई दिल्ली से खरीदी गई है टीम को बिहार के लिए रवाना किया गया जहां दर्भंगा से लड़की और आरोपी युबक को बस स्टेंड से पकड़ लिया गया युबक लड़की को नेपाल के रास्ते कतर ले जाने की फिराक में था S.P. राजकुमार गुपता ने बताया की 25 साल का इजराइल नाम का आरोपी नेपाल का है कतर में मजदूरी करता है 18 जून को कतर से फ्लाइट के जरी इजराइल दिल्ली आया था 19 जून को वह लड़की का माइंड वास का ट्रेन से दिल्ली ले गया आरोपी को साथ दिन के रिमांड पर लिया गया है पुलिस इजराइल से पूछताश कर रही है